News eighteen India पर इस वक्त बहुत बड़ी खबर, आपत्तिजनक कॉन्टेंट दिखाने के मामले में सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने बहुत बड़ा एक्शन लिया है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने अठारह OTT platform, उन्नीस वेबसाइट, दस ऐप्स और सत्तावन सोशल मीडिया हैंडल्स को देश भर में बैन कर दिया है। इन सब को ब्लॉक कर दिया गया है और ये बावजूद इसके कि इन्होंने बार बार वार्निंग देने के बावजूद इन्होंने अपने कंटेंट में सुधार नहीं किया, इसीलिए देश भर में अठारह OTT platform, उन्नीस वेबसाइट, दस ऐप्स और सत्तावन सोशल मीडिया हैंडल, इन्हीं OTT platforms के सोशल मीडिया हैंडल हैं, इनको देश भर में अब ब्लॉक कर दिया गया है।
दक्षिण भारत की बात करते हैं, तमिलनाडु की अगर बात करें तो इंडी गठबंधन का पलड़ा यहां भारी नजर आ रहा है। इंडी गठबंधन को उनतीस में से तीस सीटें मिलने का, यानी उनतालीस में से तीस सीटें मिलने का अनुमान है। तो एनडीए को पांच सीट यहां मिल सकती है। तमिलनाडु में इंडी का वोट शेयर सबसे ज्यादा इक्यावन परसेंट है, जबकि एनडीए को तेरह परसेंट मिलने की उम्मीद है। लेकिन यहां परफॉर्मेंस अगर हम बात करें तो बीजेपी की परफॉर्मेंस यहां, यानी एनडीए की परफॉर्मेंस अच्छी दिख रही है पिछले चुनावों के मुकाबले में। तो हम अगर बात करें दक्षिण भारत के राज्य तमिलनाडु की, तो यहां अगर आप देखें तो गठबंधन में पलड़ा गठबंधन का भारी नजर आ रहा है, यानी इंडी गठबंधन को उनतीस में से तीस सीट्स मिलने का अनुमान है। और वहीं अगर एनडीए की बात करें तो पांच सीटें मिल सकती हैं। तमिलनाडु में इंडी का वोट शेयर सबसे ज्यादा इक्यावन फीसदी है, जबकि एनडीए का तेरह परसेंट है।
All the hard work Modi ji has done for the empowerment, for the prosperity he has brought to our country. And twenty twenty-four will deliver historic results across our country. It's very clear that Modi ji, when he comes back to power for the historic third straight time, he is going to come back after crossing four hundred seats, N D A. And in Tamil Nadu also, it will be a historic number.
तो बीजेपी की इस दूसरी लिस्ट की हम बात करें तो कई बड़े चेहरों के नाम इसमें शामिल हैं, जिसमें केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री anurag thakur का नाम है। हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर से इन्हें टिकट दिया गया है। वहीं अगर हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की बात करें, अभी अभी से कुछ दिन पहले उन्होंने इस्तीफा दिया, तो वो करनाल से पार्टी ने उन पर दाव लगाया है और लोकसभा का प्रत्याशी उन्हें चुना गया है। केंद्रीय मंत्री हैं पीयूष गोयल, उन्हें मुंबई नॉर्थ से कैंडिडेट बनाया गया, नहीं वहां से वो चुनाव लड़ेंगे। उसके अलावा केंद्रीय मंत्री हैं, अगर हम एनडीए सरकार की बात करें तो सबसे अच्छा काम ये मंत्री कर रहे हैं नितिन गडकरी, एक बार फिर से उन्हें नागपुर से मौका दिया गया है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी कर्नाटक के धारवाड़ से चुनाव लड़ेंगे और कर्नाटक के पूर्व सीएम बसवराज बोम्मई हावेरी से चुनाव लड़ेंगे।